बीड़ घग्गर गांव के समीप फ्लाईओवर ब्रिज पर कार और एक्टिवा की टक्कर में दो घायल, एक की हालत खराब। रविवार की शाम छह बजे पंचकुला पुलिस सूत्रों के अनुसार चंडीमंदिर थाना पुलिस के पास शिकायत आई है, जिसमें बताया गया है कि दो व्यक्ति एक्टिवा में सवार होकर टोल प्लाजा चंडीमंदिर से मनीमाजरा जा रहे थे कि एक कार ने पीछे से टक्कर मार दी, जिस कारण एक्टिवा गाड़ी के नीचे फंस गई और गाड़ी चालक ने उनकी एक्टिवा को घसीटते हुए वहां से वाहन लेकर फरार हो गया। हालांकि उनकी एक्टिवा बुरी तरह से फंसी हुई थी। दोनों घायलों को सेक्टर छः पंचकुला के सरकारी हॉस्पिटल में इलाज के लिए ले जाया गया। दोनों घायलों में से एक की हालत खराब है। शिकायतकर्ता ने पुलिस को गाड़ी का नंबर दे दिया है। पुलिस नंबर के आधार पर गाड़ी चालक को पकड़ेगी। पुलिस ने शिकायत के आधार पर अगली कार्रवाई शुरू कर दी है।